Hello friends, welcome to Studybuzz. इस वीडियो के कंटेंट को बनाने के लिए हमारी टीम को सेवन डेज की हार्डवर्क और रिसर्च लगी है, उसके बाद ये कॉम्प्रिहेंसिव notes आपके एग्जाम के लिए बन पाए। इस वीडियो का ऑब्जेक्टिव ये है कि जितने भी आपके टॉपिक्स होते हैं, चाहे वो इकोनॉमिक्स हो, कैपिटल मार्केट्स हो, इंपॉर्टेंट मर्जर्स हो, एक्विजिशन हो, इंपॉर्टेंट बुक्स हो, ऑथर्स हो, जो हमारा पोर्टफोलियो है, important bodies, regulatory bodies and जितने भी टॉपिक्स आपके General Knowledge के सब्जेक्ट में बन सकते हैं वेरियस एग्जाम्स में, वो सारे की सारी चीजें हम आपके लिए कवर कर सके। तो ये वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है जो बच्चे IIFT का एग्जाम, CMAT का एग्जाम, TISS का एग्जाम अपीयर कर रहे हैं, या फिर अगर आपकी MBA इंटरव्यू कॉल है किसी भी कॉलेज की, तो ये वीडियो आपके लिए काफी ज्यादा कॉम्प्रिहेंसिव है, क्योंकि आपको बहुत डिटेल्ड नॉलेज इस वीडियो से मिलने वाली है जो आपके फर्दर जीके के सब्जेक्ट में या फिर इंटरव्यू प्रोसेस में काम आने वाली है। तो बहुत ज्यादा रिसर्च के बाद ये वीडियो बनाई है, तो आई होप आप इस वीडियो को लाइक करोगे, नीचे कमेंट करके बताना कि इस वीडियो के notes आपको कैसे लगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको बता देता हूं, अपनी एक नोटबुक ले लो, एक पेन ले लो और इसके प्रॉपर notes बना लो एंड इस वीडियो को दो तीन बार देख लेना सो दैट आपके सारी की सारी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन कवर हो जाए एंड आपके जो जीके सब्जेक्ट है उसमें काफी अच्छे मार्क्स बन पाए। एंड वीडियो को अपने सारे फ्रेंड्स के साथ शेयर कर देना ताकि भाई जो एफर्ट हमने किया है वो सबके लिए हेल्पफुल हो पाए। So my name is Saurabh Kothari, let's start. तो सबसे पहले भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि ऐसी जितनी भी इंपॉर्टेंट वीडियोस हैं उसके नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। इंस्टाग्राम पे हमारा चैनल है Studybuzz Education, इसको फॉलो कर लेना है। डेली बेसिस पे current affairs, notes, quant shortcuts, vocabulary words आपको मिलते रहते हैं। इसके साथ ही अगर आप एक MBA एस्पिरेंट हो तो हमारा भाई पेन ड्राइव कोर्स आ चुका है कैट MBA का। आप इंडिविजुअल पेन ड्राइव कोर्स ले सकते हो, क्वांट का, वर्बल का, एलआरडीए का, जीके का, और एल्स आप कॉम्बो पेन ड्राइव कोर्स ले सकते हो। कॉम्बो में आपको जीडीपीआई वैट का कॉम्प्लीमेंट्री कंटेंट साथ में मिलता है। इस पेन ड्राइव कोर्स में आपको सारे के सारे लेक्चर्स बेसिक से एडवांस तक कराए गए हैं, पूरे कॉन्सेप्ट सिखाए जाते हैं, फिर बेसिक से एडवांस तक क्वेश्चंस आपको कराए जाते हैं, साथ में आपको मिलता है यूनिक पोर्टल। उस पोर्टल पे आप अपने भाई टॉपिक टेस्ट की प्रैक्टिस कर सकते हो, आपको फुल लेंथ मॉक्स मिलते हैं एंड आपकी ओवरऑल प्रिपरेशन हो जाती है। तो कहने का मतलब यह है कि इस पेन ड्राइव कोर्स को करने के बाद ना ही आपको कोई अलग से टेस्ट सीरीज चाहिए, ना कोचिंग चाहिए, ना बुक चाहिए, पूरी प्रिपरेशन आपकी हो जाएगी। तो अगर आप ऑर्डर करना चाहते हो हमारी वेबसाइट पर ऑर्डर कर सकते हो। विद इन फाइव टू सेवन डेज आपके घर पे आपकी पेन ड्राइव किट आ जाती है। इस पेन ड्राइव में वीडियो लेक्चर्स के अलावा जो आपको पोर्टल मिलता है उसमें हर एक टॉपिक का बेसिक से लेकर एडवांस तक टेस्ट होता है, साथ में आपका वीकली करंट अफेयर का टेस्ट आता है, 25 कैट के मॉक्स, स्नैप मॉक्स, जैट मॉक्स।
IIFT mocks, NMAT, TISSNET, SRCC, CMAT सारे के सारे एग्जाम्स आपके कवर हो जाते हैं। साथ में आपको मिलता है स्टडी प्लानर, जहां पे आप अपने गोल सेट कर सकते हो एंड उसके अकॉर्डिंग अपनी पूरी पढ़ाई कंप्लीट कर सकते हो। कोर्स के बारे में कुछ और जानना है तो हमारे हेल्पलाइन नंबर double nine five eight nine three double seven zero five पर चेक कर लेना, ठीक है। अब हम स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो को। क्या क्या इंपॉर्टेंट चीजें हैं मैं आपको बता देता हूं। स्लाइड बाय स्लाइड मैंने कोशिश की है, टीम ने कोशिश की है कि हर एक चीज आपके लिए कवर अप हो पाए एंड हमने पूरे के पूरे कंटेंट को दो से तीन बार प्रूफ रीड भी किया है ताकि कोई भी एरर का स्कोप ना रहे। लेकिन फिर भी अगर आपको कोई लगता है कि कुछ यहाँ पे मिस्टेक हो गई है या फिर कुछ एडिशनल इंफॉर्मेशन है जो आप देना चाहते हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में भाई ऐड ऑन कर देना, मैं एक पूरा कमेंट बना दूंगा अगर कुछ भी इसमें एडिटिंग होगी या फिर कुछ ऐड ऑन इंफॉर्मेशन होगी जो सबके लिए हेल्पफुल हो सकता है। इसके साथ ही अगर आपने Current affairs का video नहीं देखा है, भाई मैंने पूरा जनवरी टू दिसंबर का Current affairs का video अपलोड किया था, अगर आपने वो नहीं देखा है तो उसको भी देख लेना। उसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में और Current affairs में दे दिया, उसमें मंथ बाय मंथ सारी Current affairs हैं और Current affairs के अलावा जितने भी टॉपिक्स है वो यहाँ पे मैं आपके लिए कवर करने वाला हूं। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं नोबेल प्राइज की। तो नोबेल प्राइज आपको जो मिलना स्टार्ट हुआ है वो किसके नाम पे मिलना स्टार्ट हुआ है? एल्फ्रेड बी नोबेल, ठीक है। और ये कौन थे? ये इन्वेंटर ऑफ डायनामाइट थे। तो इनके ऊपर ही नोबेल प्राइज स्टार्ट हुआ था। एंड कितनी फील्ड्स में नोबेल प्राइज मिलता है? सिक्स फील्ड में नोबेल प्राइज मिलता है, physics, chemistry, medicine, economics, literature and peace में। तो इस साल जो विनर रहे हैं वो कौन कौन है? तो फिजिक्स में जिन्हें मिला है वो तीन लोगों को मिला है, Roger Penrose, Genzel and Andrea Ghez को, ठीक है। इनको क्यों मिला है? ब्लैक होल फॉर्मेशन की इन्होंने स्टडी की थी एंड सुपर मैसिव जो ऑब्जेक्ट होते हैं गैलेक्सी पे उसके ऊपर रिसर्च की थी, जिसकी वजह से इनको नोबेल प्राइज मिला है। अब ये जो क्वेश्चन है एग्जाम में बहुत सारे तरीकों से आ सकता है कि नोबेल प्राइज किसको मिला है फिजिक्स में, या फिर क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है कि which of the following person did not receive Nobel prize in physics. तो आपको चार ऑप्शन दे रखे होंगे, उसमें से तीन ऑप्शन ये होंगे और एक एक्स्ट्रा ऑप्शन होगा। तो आपको प्रॉपर notes बनाने हैं ताकि कोई भी क्वेश्चन आपका मिस ना हो। उसके बाद अगर हम केमिस्ट्री की बात करें तो केमिस्ट्री में दो लोगों को मिला है जिनके नाम यहाँ पे मेंशन है। मेडिसिन की अगर हम बात करें तो तीन लोगों को मिला है, Alter, Michael and Charles Rice को। उसके बाद इकोनॉमिक्स की बात करें तो मिलग्रोम और विल्सन को मिला है क्योंकि इन्होंने ऑक्शन थ्योरी के ऊपर काम किया था। Then literature में लुइस को मिला है जिन्होंने जिन्होंने पोएट्री के लिए काफी कुछ कंट्रीब्यूट किया था। एंड अगर हम नोबेल पीस प्राइज की बात करें तो Nobel peace prize World Food Programme को इस बार मिला है। क्यों? क्योंकि जो इन्होंने एफर्ट करे हैं हंगर को खत्म करने के लिए पूरे वर्ल्ड में, ताकि भाई सारे के सारे लोग एटलीस्ट अपनी हंगर को सेटिस्फाई कर पाए। तो आपके एग्जाम में जो ज्यादातर क्वेश्चन बनते हैं वो विनर्स के बनते हैं, कभी कभी रीजन भी पूछ लेते हैं क्यों रीजन से मिला था, तो वो भी मैंने आपको यहाँ पे एक्सप्लेन कर दिया। नोबेल प्राइज की अगर हम बात करें उसके बाद हमारा टॉपिक आता है ऑस्कर अवार्ड। तो ऑस्कर को हम एकेडमी अवार्ड्स के नाम से भी जानते हैं। तो इस साल जो एकेडमी अवार्ड्स हुए थे वो नाइंटी सेकेंड एकेडमी अवार्ड्स हुए थे, जिसमें बेस्ट मूवी जो मिला था वो मिला था पैरासाइट को, बेस्ट एक्टर जो मिला था वो जोकर के एक्टर को मिला था, जो जैकन फिनिक्स है। एंड उसके बाद अगर एक्ट्रेस की बात करें तो रेनी को मिला था, जिसको जूडी मूवी के लिए मिला था। एंड डायरेक्टर की अगर बात करें तो जो पैरासाइट का डायरेक्टर था, he has been awarded as the best director. जो सबसे ज्यादा नॉमिनेशंस मिले थे वो भाई जोकर को मिले थे, लेकिन जो सबसे ज्यादा अवार्ड्स मिले वो पैरासाइट मूवी को मिले हैं, ठीक है। अब अगर इसके बाद हम बात करें तो फिल्म फेयर अवार्ड, तो इंडिया में जो दो अवार्ड्स इंपॉर्टेंट है जिसके बारे में क्वेश्चन एग्जाम में बन सकता है वो होता है आपका नेशनल अवार्ड एंड देन आपका फिल्म फेयर अवार्ड, ठीक है। तो अगर नेशनल अवार्ड की बात करें तो भाई लास्ट ईयर नेशनल अवार्ड मिले थे, इस साल वो प्रोसेस नहीं हुए थे। फिल्म फेयर अवार्ड की अगर हम बात करें तो जो बेस्ट एक्टर मिला था वो मिला था रणवीर सिंह को गली बॉय मूवी के लिए, बेस्ट एक्ट्रेस मिला था आलिया भट्ट गली बॉय मूवी के लिए, एंड जो बेस्ट फिल्म मिला था वो आपका गली बॉय को मिला था, डायरेक्टर भी गली बॉय को मिला था। उसके बाद अगर आप म्यूजिक डायरेक्टर देखोगे तो काफी सारे लोगों को, एंड जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड किसे मिला था तो वो मिला था रमेश सिप्पी को, ठीक है। अब अगर हम बात करें बेस्ट क्रिटिक्स चॉइस अवार्ड किसे मिला था तो वो मिला था आर्टिकल 15 मूवी को, ठीक है। अब अगर हम देखें नेक्स्ट टेनिस अवार्ड, अगर हम किसी एग्जाम की पर्टिकुलरली बात कर रहे हैं तो आपको एक चीज पता होनी चाहिए कि भाई जो स्पोर्ट्स कैटेगरी होती है उसमें टेनिस सबका फेवरेट होता है। तो अगर हम टेनिस अवार्ड्स की बात करें तो चार उसमें मेजर इवेंट्स होते हैं जिसको हम बोलते हैं Australian Open, French Open, Wimbledon and US Open, ठीक है। तो इन चारों में किस किस को मिला है अवार्ड सिंगल्स में मैं आपको बता रहा हूं। तो जो ऑस्ट्रेलियन ओपन था जो लास्ट हुआ था जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं, उसमें जो मेन में जीता था वो जीता था नोवाक जोकोविच, उसके बाद वुमेन में जो जीती वो जीती सोफिया केनिन। फ्रेंच ओपन की बात करें तो मेन में जीता राफेल नडाल एंड वुमेन में ईगा। उसके बाद विंबलडन जो है वो कैंसिल कर दिया गया था ड्यू टू कोविड, बिकॉज भाई हो नहीं पाया था एंड उस टाइम लॉकडाउन चल रहा था वर्ल्ड वाइड। देन अगर यूएस ओपन की बात करें तो उसमें मेन में जीता था डोमिनिक थीम एंड वुमेन में जीती नाओमी ओसाका। अब आपसे मैं एक क्वेश्चन पूछ रहा हूं जो पहले भी एंट्रेंस में आया हुआ है, नीचे मुझे कमेंट में बताना कि भाई सबसे ज्यादा ग्रैंड स्लैम किसने जीते हैं, ठीक है। सबसे ज्यादा ग्रैंड स्लैम किसने जीते हैं, मैं मेन की बात नहीं कर रहा हूं, मैं ओवरऑल आपसे बात कर रहा हूं। तो ये क्वेश्चन आप मुझे नीचे कमेंट में आंसर करके बताओगे। एंड एक और क्वेश्चन मैं आपसे पूछ रहा हूं कि इस साल की इंडिया की ऑफिशियल एंट्री कौन सी है ऑस्कर्स में, जो ऑस्कर में गई है वो कौन सी मूवी गई है, ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नीचे कमेंट में मुझे आंसर आपको बताना है। इसके बाद अगर हम बात करें ब्यूटी इवेंट की, तो भाई लास्ट वाले जो लेटेस्ट ब्यूटी इवेंट्स होने थे वो कैंसिल हो गए थे ड्यू टू कोविड, लेकिन उससे पहले का डेटा आपको बता देता हूं। जो फेमिना मिस इंडिया मिला है वो मिला है सुमन राव को एंड 2020 का इवेंट कैंसिल हो गया था। मिस वर्ल्ड की बात करें तो टोनी एन सिंह को मिला था जो जमैकन अमेरिकन है एंड 2020 में इवेंट कैंसिल हो गया था। मिस यूनिवर्स 2019 की बात करें तो भाई जोजीबिनी टुंजी को मिला तो जो साउथ अफ्रीका से है, ठीक है। तो ये सारे के सारे ब्यूटी अवार्ड के नाम भी लिख लेना, कभी-कभी एग्जाम में इससे रिलेटेड क्वेश्चन भी आपके बन जाते हैं। उसके बाद ईटी इकोनॉमिक टाइम जो है वो हर साल अपने कुछ अवार्ड्स देती है, उसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट अवार्ड है वो होता है स्टार्टअप ऑफ द ईयर। तो ईटी ने इस बार स्टार्टअप ऑफ द ईयर जो अवार्ड दिया है वो आपका जेरोधा को दिया है। जेरोधा आप सबको पता होगा एक ऑनलाइन ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है, तो इस पूरी कंपनी को मिला है startup of the year award. तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। साथ में मैं आपसे एक और क्वेश्चन पूछ रहा हूं जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है कि 2021 की यूनिकॉर्न कौन बना है इंडिया की पहली कंपनी। भाई इंडिया में ओवरऑल बहुत सारी यूनिकॉर्न कंपनीज हैं जो ग्रो हुई है। यूनिकॉर्न का मतलब होता है जिस कंपनी का वैल्यूएशन 1 बिलियन से ऊपर हो जाता है। लेकिन 2021 की फर्स्ट यूनिकॉर्न कंपनी कौन सी बनी है इंडिया की, ये आपको मुझे नीचे कमेंट में बताना है, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करें तो EY entrepreneur of the year, EY Ernst and Young. अगर आपको पता हो दुनिया में चार कंपनीज हैं जिनको बिग फोर के नाम से जाना जाता है, जो दुनिया की चार सबसे बड़ी ऑडिट फर्म्स है। इनके नाम भी आपको पता होने चाहिए क्योंकि एग्जाम में हो सकता है पूछ लें which of the following company is not a part of big four. तो बिग फोर में आपकी पीडब्ल्यूसी है जिसको प्राइस वाटर कूपर्स कहते हैं, देन आपका डेलॉइट है, उसके बाद ईवाई है जिसको अर्नस्ट एंड यंग भी बोलते हैं, देन आपका केपीएमजी है, ठीक है। तो उसमें से जो ईवाई है वो हर साल वर्ल्ड वाइड अपना entrepreneur of the year select करता है बहुत सारे पैरामीटर्स पे। तो इस बार जो एंटरप्रेन्योर ऑफ द ईयर मिला है वो एक इंडियन को मिला है जो बायोकॉन लिमिटेड की चेयरमैन है, फाउंडर है, किरण मजूमदार शॉ को। तो किरण मजूमदार शॉ जो है she has been awarded as EY entrepreneur of the year, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करें तो time person of the year, आपको पता है जो टाइम है मैगजीन वो पर्सन ऑफ द ईयर बनाती है। तो इस बार जो पर्सन ऑफ द ईयर बने हैं वो कौन है, वो है Joe Biden and Kamala Harris, ठीक है। तो ये दोनों कौन है, these two are the president and vice president of US now. तो इन दोनों को मिला है time person of the year. इसके बाद इस साल time kid of the year भी मिला है। तो time kid of the year किसको मिला है, वो मिला है गीतांजलि राव को। तो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये एग्जाम में बन सकता है कि time kid of the year किसे दिया गया है, गीतांजलि राव को। और ये कौन है, she is a scientist and inventor, ठीक है। तो काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसके भी notes आप बना लेना। इसके बाद अगर हम बात करें तो यूनियन कैबिनेट में जो हमारा पोर्टफोलियो है वो आपको पता होना चाहिए, बिकॉज शफल होते रहते हैं थोड़े बहुत, तो आपको आइडिया होना चाहिए होम मिनिस्टर कौन है, होम मिनिस्टर है Amit Shah. MEA minister of external affairs कौन है, वो आपके एस जयशंकर। उसका फाइनेंस मिनिस्टर कौन है, निर्मला सीतारमन। डिफेंस मिनिस्टर कौन है, Rajnath Singh. Railway minister and commerce minister दोनों कौन है, आपका Piyush Goyal. Agriculture and rural development है नरेंद्र सिंह तोमर। उसका रोड ट्रांसपोर्ट एंड हाईवे ये कौन मिनिस्टर है, Nitin Gadkari. Law and IT minister कौन है आपके, Ravishankar Prasad. Women and child development Smriti Irani. Education minister जो है वो है डॉक्टर रमेश पोखरियाल। उसके बाद हेल्थ मिनिस्टर कौन है, doctor Harshvardhan. Then environment minister कौन है, प्रकाश जावड़ेकर। तो ये सारे के सारे मिनिस्टर पोर्टफोलियो आपको पता होना चाहिए, हो सकता है किसी एग्जाम में आपको क्रॉस करने के लिए भी पूछ लें।
मैच द फॉलोइंग की फॉर्म में भी ये क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है। आप मुझे नीचे एक क्वेश्चन का आंसर दो, जो हमारा नीति आयोग है, कौन सा आयोग मैं बोल रहा हूं, नीति आयोग, उसका चेयरमैन कौन है और उसका सीईओ कौन है, ठीक है। उसका सीईओ आपको नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है। इसके बाद अगर हम बात करें तो Indian organisation and regulatory bodies, अब अगर इन, इस चीज की बात करें तो काफी ज्यादा आप एग्जाम्स में देखोगे रेगुलेटरी बॉडीज के ऊपर आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो जो जो इंपॉर्टेंट रेगुलेटरी बॉडीज है उनका फंक्शन क्या है, उनके इंपॉर्टेंट लोग क्या हैं, उनकी मैं आपके साथ डिस्कशन यहाँ पे करने वाला हूं। तो सबसे पहले मैं बात कर रहा हूं RBI, reserve bank of India की। तो जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है वो मेजरली आपकी मॉनेटरी पॉलिसी को रेगुलेट करता है। देखो इंडिया में दो तरह की पॉलिसी होती है, एक होती है फिस्कल पॉलिसी और एक होती है मॉनेटरी पॉलिसी। तो मॉनेटरी पॉलिसी को सेंट्रल बैंक रेगुलेट करता है और फिस्कल पॉलिसी को गवर्नमेंट रेगुलेट करते हैं। तो जो आरबीआई आपका एस्टेब्लिश हुआ था वो 1935 में एस्टेब्लिश हुआ था, 1949 में इसको नेशनलाइज कर दिया गया था। अगर हम बात करें करंट गवर्नर कौन है आरबीआई के, तो करंट गवर्नर जो आपके हैं वो है शशिकांत दास, जो ट्वेंटी फिफ्थ गवर्नर रहे हैं। और जो फर्स्ट गवर्नर रहे हैं वो कौन रहे हैं, वो रहे हैं ऑसबॉर्न स्मिथ, ठीक है। उसके बाद जो नेक्स्ट हमारी बॉडी है वो है सेबी। सेबी मतलब securities exchange board of India. तो जितनी भी आप देखते हो शेयर मार्केट में ट्रेडिंग होती है, सिक्योरिटीज मार्केट होते हैं, कैपिटल मार्केट होते हैं, इनको पूरा का पूरा रेगुलेट करता है सेबी आपका, ठीक है। तो इसके जो चेयरमैन है वो कौन है, वो है आपके अजय त्यागी, ठीक है। 1988 में एस्टेब्लिश हुआ था सेबी एंड 1992 में इसको नेशनलाइज कर दिया गया था। उसके बाद एडा, एडा आपने देखा होगा जितना भी इंश्योरेंस सेक्टर होता है, तो एडा की फुल फॉर्म क्या है, insurance regulatory and development authority of India. तो जितनी भी पूरी आपकी इंश्योरेंस इंडस्ट्री है इसको रेगुलेट करता है एडा, ठीक है। अब इसका पर्पस यही है कि जो आपके सामने फेक इंश्योरेंस के कॉल्स आते हैं कभी-कभी, तो उन सब चीजों को रेगुलेट करता है। जितनी भी इंश्योरेंस कंपनीज बन रही है वो सही तरह से काम कर रही है, वो जो प्रीमियम डिसाइड कर रही है, जो वो फैसिलिटीज प्रोवाइड कर रही है, अगर किसी कस्टमर का क्लेम नहीं मिलता है तो आप यहाँ पे जाके कंप्लेन भी कर सकते हो, उनका लाइसेंस कैंसिल हो जाता है। तो ये सारी चीजें ये रेगुलेट करते हैं। तो इनका जो चेयरमैन है वो कौन है, वो है सुभाष कुंतिया। इसके बाद अगर हम ट्राई की बात करें, telecom regulatory authority of India, जो पूरा का पूरा टेलीकॉम सेक्टर को रेगुलेट करते हैं। आपने बहुत बार देखा होगा जो बड़े-बड़े ब्रांड्स हैं एयरटेल, जियो, इनके आपस में एक वॉर चलती रहती है, टैरिफ वॉर हो गया या कभी-कभी कोई कंपनी अपनी मोनोपोली का बेनिफिट तो नहीं ले रही है, तो इन सब चीजों को डिसाइड करता है telecom regulatory authority of India. तो इनके जो चेयरमैन है वो कौन है, वो है पीडी वघेला। उसके बाद आपका PFRDA, pension fund regulatory and development authority, तो जितने भी पेंशन रिलेटेड काम होते हैं वो इस बॉडी के अंदर जाते हैं। इनके चेयरमैन है सुब्रमण्यम बंदोपाध्याय। इसके बाद CBFC, central board of film certification, जिसको आप कॉमनली सेंसर बोर्ड के नाम से जानते होंगे, आपने बहुत बार देखा होगा जब भी कोई मूवी आती है उस मूवी की स्टार्टिंग में आपने देखा होगा एक सर्टिफिकेट आता है जिस पे लिखा होता है मूवी की लेंथ कितनी है, कौन कौन उसके डायरेक्टर है, इस टाइप से सारी इंफॉर्मेशन होती है। तो वो जो सर्टिफिकेट होता है वो सीबीएफसी इशू करता है। तो इसके जो चेयरमैन है वो है प्रसून जोशी, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करें FICCI, federation of Indian chamber of commerce and industry, जो ये चीज फैसिलिटेट करते हैं कि इंडिया में जितने भी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन है उनका काम ठीक तरह से होता रहे। तो इनके जो प्रेसिडेंट है वो अभी नए बने, आपको नाम पता होना चाहिए, वह उदय शंकर, ठीक है। उसके बाद CII, confederation of Indian industries, इनका पर्पस ये होता है, इस बॉडी का मेन फंक्शन ये है कि जितने भी इंडिया में बिजनेसेस हैं वो एक फ्रेंडली पेस पे ग्रो करें एंड सारी की सारी चीजें एक पॉजिटिव एनवायरनमेंट पे रहे। तो इनके जो प्रेसिडेंट है वो कौन है, वह उदय कोटक, ठीक है। फिर हमारे सामने ASSOCHAM, associated chamber of commerce and industry, इनके जो प्रेसिडेंट है वो है विनीत अग्रवाल। फिर आपके सामने NASSCOM, NASSCOM majorly software companies के साथ डील करता है, सॉफ्टवेयर कंपनीज के लिए एक बेटर एनवायरनमेंट क्रिएट करता है, उनके कोई चैलेंजेस है उनको सॉल्व करता है। इसका फुल फॉर्म है national association of software and services companies, इनके जो प्रेसिडेंट है वो है देवजानी घोष। देन हमारे सामने AICTE, all India council for technical education, इनके जो प्रेसिडेंट है वह अनिल सहस्रबुद्धे एंड इनका जो पर्पस है आपको पता है AICTE अप्रूव्ड कॉलेजेस होते हैं, तो जो भी हायर एजुकेशन का डिपार्टमेंट होता है उसको ये पूरा का पूरा रेगुलेट करते हैं। देन हमारे सामने यूजीसी है, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, इनके जो चेयरमैन है वह professor DP Singh. Then civil aviation को पूरा का पूरा कौन रेगुलेट करता है, जो मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन के अंडर आता है, उनके जो डायरेक्टर जनरल है वो है अरुण कुमार। तो डीजीसीए का फंक्शन ये होता है कि जितना भी सिविल एविएशन से रिलेटेड काम होता है, रेगुलेशंस होते हैं, कुछ नए लॉज लाने हैं, चेंजेस लाने हैं, वो सब ये पूरा का पूरा बॉडी ऑर्गेनाइज करता है, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बॉडीज थी, उनके जो की पर्सन है वो मैंने आपको बताया, उनके फंक्शन बताए, ताकि इससे रिलेटेड अगर आपसे किसी इंटरव्यू में या कभी किसी जीके के क्वेश्चन में, कभी किसी एंट्रेंस में पूछा जाए तो आप कंफर्टेबली उसका आंसर कर पाओ। इसके बाद अगर हम बात करें इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, बहुत ज्यादा फेवरेट टॉपिक है बहुत सारे एग्जाम्स का, जिसमें भाई वो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के बारे में पूछते हैं कि ये वाली जो ऑर्गेनाइजेशन है इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, इसका चीफ कौन है, कौन से ईयर में एस्टेब्लिश हुई थी, तो वो मैंने प्रॉपर आपके लिए नोट बना दिए हैं। तो यहां से अब आपको सारी की सारी चीजों को समझना है। सबसे पहले हम बात कर रहे हैं यूनाइटेड नेशंस, यूएन की बात कर रहे हैं। यूएन इसीलिए बना था जब वर्ल्ड वॉर टू खत्म हो गई थी, उसके बाद पूरी दुनिया ने कहा कि यार ये कोई फायदेमंद वाली चीज नहीं है कि हम लोग वॉर्स कर रहे हैं, लड़ाई कर रहे हैं, सबसे अच्छी चीज है कि हम पीस में रहें। तो एक पूरी दुनिया में एक पीसफुल एनवायरनमेंट रहे, उसके लिए यूएन का क्रिएशन किया गया था। 1945 में बनी थी और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, इसका हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क में। तो इसके हेड जो है, जिसको हम सेक्रेटरी जनरल भी बोलते हैं, वो है एंटोनियो गुटेरेस, जो पोर्टुगल के, ठीक है। तो ये जो शुरू के तीन नेम है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए, सबसे ज्यादा क्वेश्चन यहां से बनते हैं। उसके बाद हमारे सामने बॉडी है आईएमएफ।
इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, जो भाई शॉर्ट टर्म अगर आपको लोन वगैरह चाहिए होता है किसी कंट्री को तो यहाँ से आप डील कर सकते हो। इसके अलावा आईएमएफ के और भी बहुत सारे फंक्शन होते हैं पूरी दुनिया में, पूरा मनी सप्लाई से related monetary function, monetary rules किस तरह से चल रहे हैं, पॉलिसीज किस तरह से चल रही है, उसको ट्रैक करता रहता है ताकि पूरे वर्ल्ड में एक स्टेबिलिटी बनी रहे। तो 1945 में ये भी एस्टेब्लिश हुआ था। इसका जो हेडक्वार्टर है वो वॉशिंगटन में है एंड इनकी जो हेड है वो है क्रिस्टालिना जॉर्जीवा। अब आपको इंपॉर्टेंट चीज ये पता है, जो एक इंडियन है Gita Gopinath, she is the chief economist of IMF, ठीक है। तो ये नाम भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में ये भी पूछा जा सकता है who is the chief economist of IMF, तो आपको नाम पता है गीता गोपीनाथ। उसके बाद हमारे सामने बॉडी है वर्ल्ड बैंक। वर्ल्ड बैंक ज्यादातर डील करता है लॉन्ग टर्म लोन्स के लिए, जब किसी इकोनॉमी को, किसी कंट्री को चाहिए होता है। एंड वर्ल्ड बैंक का एक और नाम है international bank for reconstruction and development. बहुत बार ये क्वेश्चन आप काफी सारे एंट्रेंस में देखोगे कि वर्ल्ड बैंक का पुराना नाम क्या था, या ये आपको नाम दे रखा और आपको पूछा जाएगा कि इसका करंट नेम क्या हो गया, तो आप बोलोगे international bank for reconstruction and development world bank. कभी कभी ये भी पूछा जाता है कि भाई वर्ल्ड बैंक किससे बना है या इसकी बॉडी क्या है, तो किसी भी तरह से दोनों चीजों को लिंक किया जा सकता है, तो आपको दोनों नाम पता होना चाहिए। तो ये भी एस्टेब्लिश हुआ था आपका 1945 में, हेडक्वार्टर इसका वॉशिंगटन में है। जो इसका हेड है वो है David Malpass and important person एक और है वो है अंशुला कांत, जो एक इंडियन है, she is the MD and CFO of World Bank, ठीक है। इसके बाद हमारे सामने UNESCO, United Nations Educational Scientific and Cultural Organisation, इसकी फुल फॉर्म आपसे एग्जाम में पूछी जा सकती है। इसका हेडक्वार्टर है पेरिस में एंड देन इसके जो हेड है वो है ऑड्रे एजोलो। उसके बाद है यूनिसेफ, जिसका काम क्या है, यूनिसेफ का काम होता है कि पूरे की पूरे वर्ल्ड में जो चिल्ड्रन है उनको एक बेसिक नेसेसिटी मिल पाए। तो यूनाइटेड नेशन चिल्ड्रंस फंड जो बच्चों के लिए काम करती है, 1946 में एस्टेब्लिश हुई थी एंड इनका जो हेडक्वार्टर है वो न्यूयॉर्क में है एंड इनका जो हेड है उनका नाम है हेनरिटे फोरे, ठीक है। इसके बाद FAO food and agriculture organisation 1949, 1945 में सेटअप हुई थी, हेडक्वार्टर इनका इटली में एंड हेड इनके कू डोंगियो। अब एक बॉडी है जो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है डब्ल्यू एच ओ, क्योंकि आपने देखा है पिछले एक साल में जितनी बार भी कोविड रिलेटेड इश्यूज हो रहे थे उसमें डब्ल्यू एच ओ का नाम आ रहा था, तो डब्ल्यू एच ओ से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन बन सकते हैं। तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है, इसका हेडक्वार्टर देख लेना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जेनेवा, एस्टेब्लिश हुआ था 1948 में एंड इसके हेड ने आपने देखा होगा बहुत बार न्यूज में आए हैं जब इन्होंने कुछ कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स दिए हैं, क्या प्रोग्रेस चल रही है, तो इनका नाम देख लेना टेड्रोस एडनॉम, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करें IAEA, international atomic energy agency, full form भी पता होनी चाहिए, पूछी जाती है एग्जाम्स में। 1957 में सेटअप हुई थी, वियना में इनके हेडक्वार्टर हैं एंड इनके जो करंट हेड है वो है राफेल ग्रॉसी। फिर है हमारे सामने डब्ल्यूटीओ। डब्ल्यूटीओ अपने आप में एक इंपॉर्टेंट बॉडी है, बहुत बार न्यूज में आ रहा है क्योंकि वर्ल्ड वाइड जो ट्रेड है वो हैम्पर हो रहा है, काफी सारी कंट्रीज ग्लोबलाइजेशन अब प्रमोट नहीं कर रही है, तो हर एक कंट्री वर्ल्ड वर्ल्ड डब्ल्यूटीओ के पास जाती है कि भाई ये ये चीजें हो रही है। तो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन 1995 में सेटअप हुई थी, इसीलिए कि पूरी दुनिया में जो इंटरनेशनल ट्रेड है वो बेटर तरीके से फैसिलिटेट किया जा सके। एंड इसका जो हेडक्वार्टर है वो जेनेवा में है। और जिस टाइम तक मैं ये वीडियो बना रहा हूँ उस टाइम इनका कोई करंट प्रेसिडेंट नहीं है, कोई करंट हेड नहीं है। इनके जो लास्ट हेड थे वो थे रॉबर्टो एजेवेडो, जिन्होंने 31 अगस्त 2022 को 2020 में छोड़ दिया था। इसके बाद अगर हम बात करें तो आईएलओ इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन जो 1990 में सेटअप हुई थी जेनेवा में, एंड इसके जो हेड है वो है गाय राइडर, एंड एक इंडियन पर्सन है जो एक की इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है, Apoorva Chawla, who is a chairperson of the governing body of ILO. तो दोनों नाम आपको पता होना चाहिए क्योंकि इंडियन जहां जाते हैं वो की पर्सन बन जाते हैं। उसके बाद अगर हम बात करें एशियन डेवलपमेंट बैंक की, तो एशियन डेवलपमेंट बैंक एक इंपॉर्टेंट इवेंट इसलिए है, एक इंपॉर्टेंट बॉडी इसलिए है क्योंकि जो इसका हेडक्वार्टर है ये एशिया में है। मेजरली अगर आप देखोगे जो हेडक्वार्टर्स होते हैं वो यूएस यूरोप में होते हैं, बट एशियन डेवलपमेंट बैंक का फिलीपींस में मनीला में इसका हेडक्वार्टर है। 1966 में ये सेटअप हुआ था और इस बैंक का ऑब्जेक्टिव यही था कि एशिया की जो कंट्रीज है उनको सपोर्ट प्रोवाइड करे, उनकी ग्रोथ में ये कंट्रीब्यूट कर पाए। तो इसके जो हेड है वो कौन है? वो है मगसुकु असाकावा, ठीक है। उसके बाद न्यू डेवलपमेंट बैंक जिसको ब्रिक्स बैंक भी बोला जाता है। ब्रिक्स का क्या मतलब है? ब्रिक्स का मतलब है Brazil, Russia, India, China, South Africa. तो ये पांचों कंट्रीज ने मिलकर अपना एक बैंक बनाया कि पांचों कंट्रीज में जब भी कभी पैसे की जरूरत हो या कुछ भी चीज है जो डेवलपमेंट में हेल्प करे तो ये एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। तो 2014 में ये बना था एंड ये इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि जो इनका हेड है वो रिसेंटली चेंज हुआ है, इससे पहले एक इंडियन थे, ठीक है। तो इसका जो हेडक्वार्टर है वो शंघाई में है एंड करंट जो इसके हेड है वो है मार्कोस ट्रॉइजो, ठीक है। और इन्होंने किसको रिप्लेस किया है? जो इंडियन थे केवी कामत, ठीक है। तो केवी कामत इसके हेड थे एंड अब जो है नए हेड वो मार्कोस ट्रॉइजो है, ठीक है। उसके बाद हमारे सामने बॉडी है यूएनईपी। यूएनईपी भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि बहुत बार हम देखते हैं एनवायरमेंट इशू, क्लाइमेट चेंज के ऊपर बात होती है तो ये बॉडी सामने आती है क्योंकि इसका ऑब्जेक्टिव यही है पूरी दुनिया में एक बेटर क्लाइमेट रहे, बेटर एनवायरमेंट रहे। तो ये सेटअप हुआ था 1972 में, इनका हेडक्वार्टर है नैरोबी केन्या में एंड इनके जो करंट हेड है वो है इंगर एंडरसन। उसके बाद UNDP United Nation Development Programme, ये 1965 में सेटअप हुआ था, हेडक्वार्टर इनका न्यूयॉर्क में है एंड करंट जो इनके हेड है वो है एशिम स्टाइनर, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बॉडीज मैंने बताई जो वर्ल्ड वाइड है, जिसके बारे में क्वेश्चंस बनते हैं, तो इसके notes आप बना लेना। इसके बाद अगर हम बात करें कुछ और ऑर्गेनाइजेशन है जो यूएन ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, जो इतनी ज्यादा वर्ल्ड वाइड सारी कंट्रीज को इंक्लूड नहीं करती, बट फिर भी काफी ज्यादा इनकी रेलिवेंस है क्योंकि इनमें जो पार्टिसिपेटिंग कंट्रीज है उनका ब्रांड बहुत बड़ा है। तो ऐसी कौन कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है देखते हैं। सबसे पहले तो ब्रिक्स है, जिसको पहले ब्रिक बोला जाता था, तो 2006 तक ब्रिक था, जब चार कंट्रीज इसका पार्ट थी, ब्राजील, रशिया, इंडिया, चाइना।
फिर ये ब्रिक्स बन गया जब साउथ अफ्रीका इसका मेंबर बन गया था 2011 में। तो इसमें क्या होता है, पीएम और प्रेसिडेंट जो है वो आपस में डिस्कशन करते हैं कि क्या-क्या चीजें होनी चाहिए। अब ये जो ऑर्गेनाइजेशन के क्वेश्चन है, इसमें एक टाइप का क्वेश्चन ये भी बनता है, क्या इंडिया इसका पार्ट है? तो इंडिया अगर पार्ट है कि नहीं है ये भी आपको पता होना चाहिए। तो ये चीज भी मैंने आपके लिए यहाँ पे बना दी है। तो भाई बहुत ही ज्यादा comprehensive notes हैं आपके लिए, तो आपको बहुत इजीली यहाँ पे एक्सेसिबल हो रहे हैं क्योंकि काफी ज्यादा मेहनत लगी है। तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना ताकि भाई हम लोग मोटिवेट रहें, एंड नीचे कमेंट में जरूर बताना कैसी आपको ये पूरी की पूरी वीडियो लग रही है। इसके बाद अगर हम बात करें तो हमारे सामने एक बॉडी है जी ट्वेंटी, जिसको हम बोलते हैं ग्रुप ऑफ ट्वेंटी डेवलपिंग कंट्री। जो ट्वेंटी डेवलपिंग नेशंस हैं वो सारे के सारे लोग आपस में डिस्कशन करते हैं कि हम अपनी इकोनॉमीज को कैसे ग्रो कर सकते हैं, एक दूसरे का सपोर्ट कर सकते हैं। नाइनटीन नाइंटी थ्री में एस्टेब्लिश हुई थी और इंडिया इसका पार्ट है। इसके बाद अगर हम बात करें तो SAARC, South Asian Association for Regional Cooperation जिसको बोला जाता है, हेडक्वार्टर इसका काठमांडू में नाइनटीन एटी फाइव में सेटअप हुई थी एंड इंडिया इसका पार्ट है। उसके बाद है नैम, नॉन अलाइन मूवमेंट, नाइनटीन सिक्सटी वन में ये सेटअप हुआ था, इंडिया इसका भी पार्ट है। इसका भी ऑब्जेक्टिव यही है कि पूरे वर्ल्ड में एक डेफिनेट पॉजिटिव कल्चर प्रमोट हो। उसके बाद है आसियान कंट्रीज। आसियान का फुल फॉर्म क्या है? Association of South East Asian Nations, ठीक है। अब इसमें टोटल कितनी कंट्रीज है? इसमें टोटल आपकी टेन कंट्रीज हैं। अब ये टेन कंट्रीज कौन-कौन सी है ये भी आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। आपसे एग्जामिनर बोल सकता है बताओ which of the following country is not a part of ASEAN, तो आपको ये नाम कैसे पता होगा? तो इसलिए आपको ये सारी की सारी चीजें पता होनी चाहिए, ठीक। और आसियान का जो सेक्रेटरी जनरल है उनका नाम क्या है? उनका नाम है लिम जॉक होई, ठीक है। तो ये इनके क्या है, सेक्रेटरी जनरल है। माई टिन जो थे ये chairman of office of government थे, इतना इंपॉर्टेंट नाम ये नहीं है, आप सेक्रेटरी जनरल देख लेना जिम योंग होई, ठीक है। उसके बाद जी सेवन जिसको group of seven developed nation कहा जाता है, इसमें कौन कौन सी कंट्रीज पार्ट है? Canada, France, Germany, Italy, Japan, USA, UK. पहले ये जी एट था जिसको group of eight developed nation, eight leading economies बोला जाता था, बट रशिया को टू थाउजेंड फोर्टीन में एक्सपेल कर दिया गया था। क्यों एक्सपेल कर दिया गया था? बिकॉज कुछ कंट्रोवर्सी हो गई थी। रशिया ने एक जो कंट्री है यूक्रेन उसके पार्ट पे कुछ कैप्चर कर लिया था, जिसकी वजह से इसको यहाँ से एक्सक्लूड कर दिया गया था। अब इससे रिलेटेड क्या क्वेश्चंस और बनते हैं ऑर्गेनाइजेशंस में, वो है कि इनकी जो सबमिट होती है, भाई ये जो जितनी भी बॉडीज हैं इनकी सबमिट होती है, तो आपने बहुत बार देखा होगा इस साल मेजरली जो सबमिट हुई थी वो वर्चुअल सबमिट हुई थी, ठीक है। तो आपको ये पता होना चाहिए कि किसने होस्ट की थी, ठीक है, होस्ट कंट्री कौन थी आपको पता होना चाहिए। तो आप फटाफट से देख लेना जी ट्वेंटी की लास्ट जो सबमिट हुई थी उसके होस्ट कौन थी, ब्रिक्स की सबमिट के होस्ट कौन थे, नेक्स्ट सबमिट कहाँ होने वाली है, इससे रिलेटेड भी कभी-कभी क्वेश्चंस बन जाते हैं, ठीक है। अब अगर हम इसके बाद बात करें फाइनेंशियल मार्केट की, तो फाइनेंशियल मार्केट के जो हेड है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि सेबी इसको रेगुलेट करते हैं, तो Ajay Tyagi is the chairman, ठीक है। अभी करेंटली इंडिया में जो स्टॉक एक्सचेंजेस कम कर दिए हैं धीरे धीरे करके, ताकि भाई कंसोलिडेशन हो पाए। जो मेजर दो स्टॉक एक्सचेंजेस जिनके बारे में आपने सुना होगा जो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज है वो है बीएसई और NSE, Bombay stock exchange and national stock exchange, ठीक है। एंड आपको इंटरेस्टिंग फैक्ट पता होना चाहिए ये कि जो बीएसई है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, वो ओल्डेस्ट स्टॉक एक्सचेंज है इंडिया का भी और एशिया का भी, ठीक है। और अगर आपसे पूछे पूरे वर्ल्ड का ओल्डेस्ट स्टॉक एक्सचेंज कौन सा है, वो है आपका एम्स्टर्डम स्टॉक एक्सचेंज। और अगर आपसे पूछे बिगेस्ट स्टॉक एक्सचेंज कौन सा है, वो है आपका न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज, ठीक है। अब जो स्टॉक एक्सचेंज होता है उसमें मेजरली शेयर्स की, सिक्योरिटीज की ट्रेडिंग होती है। तो जो प्राइसेस होते हैं आपके या तो प्लस हो रहे होते हैं या नेगेटिव में जा रहे होते हैं। तो अगर आपके स्टॉक के प्राइसेस इंक्रीज हो रहे होते हैं तो हम बोलते हैं भाई ये बुलिश मार्केट है, ठीक है। और अगर प्राइसेस डिक्रीज हो रहे होते हैं तो उसको हम क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं बियरिश मार्केट है, कि लोगों का सेंटिमेंट जो है वो नेगेटिव है, लोग जो अपने शेयर्स हैं, सिक्योरिटीज है, उसको सेल ऑफ कर रहे हैं। और जब लोग एक ऑप्टिमिस्ट हो जाते हैं कि भाई शेयर्स आगे बढ़ेंगे, स्टॉक मार्केट इंक्रीज करेगा, इकोनॉमी ग्रो होगी, तो शेयर्स बढ़ने लगते हैं, उसको हम बोल देते हैं बुल मार्केट चल रहा है, ठीक है। अब जो ये बीएसई है ना, इसमें ये बहुत सारे शेयर्स इंक्लूडेड है, बहुत सारी कंपनीज इंक्लूडेड है। सिमिलरली एनएसई में बहुत सारी कंपनीज इंक्लूडेड है। तो इनका एक इंडेक्स बना हुआ है जो इस पूरे के पूरे बीएसई को रिफ्लेक्ट करता है। तो बीएसई का जो इंडेक्स है उसको हम बोलते हैं सेंसेक्स। इसी तरह से जो एनएसई का इंडेक्स है उसको हम बोलते हैं निफ्टी, ठीक है। अब ये इंडेक्स क्या होता है, एक तरह से अगर सेंसेक्स इंक्रीज हो रहा होता है तो हमें पता चल जाता है कि कैपिटल मार्केट किस पोजीशन में जा रहा है, बिकॉज इसमें जो कंपनीज होती हैं वो हर एक सेक्टर को रिप्रेजेंट करती है, हर एक सेक्टर से कंपनीज इसमें होती है, रियल एस्टेट से, बैंकिंग से, और इस तरह से ये सेंसेक्स की कंपनीज बनती है, ठीक है। तो सेंसेक्स में टोटल कितनी कंपनीज हैं, टोटल यहाँ पे थर्टी कंपनीज होती हैं, और निफ्टी में टोटल कितनी कंपनीज होती हैं, टोटल फिफ्टी कंपनीज होती है, ठीक है। तो यहाँ पे आपकी होती है थर्टी कंपनीज और यहाँ पे आपकी होती है फिफ्टी कंपनीज, ठीक है। अब अगर हम आगे बात करें कि पूरी दुनिया में कौन-कौन से मेजर स्टॉक एक्सचेंज है, तो सबसे पहले आप यहाँ पे देखो बीएसई का जो इंडेक्स है वो सेंसेक्स आपको पता है इंडिया का है, एनएसई का निफ्टी है वो भी इंडिया का है। फिर एनवाईएसई जो स्टॉक एक्सचेंज है जिसको हम बोलते हैं न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज, जो बिगेस्ट है पूरी दुनिया का, उसका इंडेक्स का नाम है डाउ जोन्स जो न्यूयॉर्क का है। उसके बाद नेस्डैक, नेस्डैक का जो इंडेक्स है उसको बोलते हैं नेस्डैक हंड्रेड और ये भी न्यूयॉर्क में है। आपको यहाँ पे एक चीज बतानी है मुझे कि नेस्डैक का फुल फॉर्म क्या है, ठीक है। ये क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है कि नेस्डैक का फुल फॉर्म क्या है। एंड इंडिया की पहली कंपनी कौन सी थी जो नेस्डैक में लिस्ट हुई थी, उसका नाम है इंफोसिस टेक्नोलॉजीज, ठीक है। तो इंफोसिस टेक्नोलॉजीज इंडियन कंपनी बनी थी पहली जो यूएस नेस्डैक में लिस्ट हुई थी 1999 में, ठीक है। आपको नेस्डैक का फुल फॉर्म देख लेना है, पूछा गया एक दो बार। उसके बाद अगर हम लंदन स्टॉक एक्सचेंज की बात करें, उसके इंडेक्स का नाम है एफटीएसई जो लंदन का है। उसके बाद आपका शंघाई इंपॉर्टेंट है, Shanghai stock exchange SSE composite जो चाइना का है। टोक्यो स्टॉक एक्सचेंज के इंडेक्स का नाम है निकेई 225, जो जापान का है, उसके बाद यूरोनेक्स्ट जो स्टॉक एक्सचेंज है जिसके इंडेक्स का नाम है ए एक्स बी एल, ये फ्रांस का है। तो अब आप इंडेक्स का मतलब समझ गए हो कि पूरे के पूरे स्टॉक एक्सचेंज में तो बहुत सारी कंपनीज हैं, सारी कंपनीज का अगर हम डेटा देखेंगे तो अंडरस्टैंड करने में टाइम लगेगा, तो एक छोटा इंडेक्स बना दिया जो उस पूरे स्टॉक एक्सचेंज को रिप्रेजेंट करता है, तो उसी इंडेक्स का नाम हम यहाँ पे समझ रहे थे। अब आप कभी किसी से पूछोगे कि कौन सी कंपनीज में इन्वेस्ट करना चाहिए, तो ज्यादातर लोग आपसे बोलेंगे ब्लू चिप कंपनीज में इन्वेस्ट करो। तो ब्लू चिप कंपनीज वो कंपनीज होती हैं जो बहुत बड़ी कंपनीज होती हैं, जो बहुत रिलायबल होती हैं, जो काफी ज्यादा स्टेबल हैं। तो अगर आप इंडिया में देखोगे कौन कौन सी ऐसी बड़ी कंपनीज हैं, आपकी इंफोसिस हो गई, आप अगर देखोगे मारुति सुजुकी हो गई, जो बड़ी कंपनीज जिनका टर्नओवर अच्छा है, जिनका काम प्रॉपर चल रहा है, रिलायंस हो गई जिनका नाम बहुत बड़ा हो गया है, सालों से वो कंपनीज प्रेजेंट है, कि अगर आप इनमें अपने शेयर्स लेते हो तो एक तरह से आप प्रॉफिट में रहोगे, तो उन्हीं कंपनीज को बोला जाता है ब्लू चिप कंपनीज। ठीक है, तो ये मैंने आपको शॉर्ट में बताया स्टॉक मार्केट, कैपिटल मार्केट से इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन। एंड अगर आपको स्टॉक मार्केट में ट्रेडिंग करनी होती है तो आपको एक अकाउंट चाहिए होता है। जैसे आप बैंक में पैसे डिपॉजिट करते हो तो बैंक में अकाउंट होना चाहिए, वैसे ही आपका अकाउंट होना चाहिए जिसको बोलते हैं डीमैट अकाउंट। ठीक है, डीमैट अकाउंट का मतलब होता है डीमटेरियलाइजेशन अकाउंट, जिसके थ्रू आप शेयर्स परचेज और सेल कर सकते हो। इसके बाद एक इंपॉर्टेंट टॉपिक जो एग्जाम में बहुत ज्यादा पूछा जाता है वो है इंडेक्स के ऊपर कि इंडिया की रैंक क्या है कौन कौन से इंडेक्स में। तो मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट इंडेक्स बता रहा हूं जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। आपको दो चीज उसमें करनी है, इंडिया की रैंक क्या है करंट और कौन सी कंट्री टॉप पे है। ठीक है, तो ये दोनों चीज लिख लेना, मैंने यहाँ पे इसलिए नहीं लिखा है बिकॉज बहुत फ्रीक्वेंटली ये चेंज होते रहते हैं। तो जैसे ही आपका जो भी एग्जाम आ रहा है उससे पहले इस इंडेक्स की लिस्ट बना लेना। तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में इंडिया की रैंक क्या है एंड कौन सी कंट्री टॉप पे है। फिर आपका एचडीआई इंडेक्स होता है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, काफी बार एग्जाम में आप देखोगे कि ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, इससे आपको पता चलता है कि आपकी कंट्री की सोशल प्रोग्रेस कितनी हो रही है। जैसे जीडीपी होता है, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, वो आपकी कंट्री को बताता है कि इकोनॉमिकली कितना ग्रो कर रहे हो। एचडीआई आपको बताता है कि ह्यूमन जो है वो जो आपकी कंट्री में लोग रहते हैं वो कितना ग्रो कर रहे हैं। ठीक है, उसको हम बोलते हैं एचडीआई। ठीक है, एचडीआई में बहुत सारे पैरामीटर्स होते हैं, लाइफ एक्सपेक्टेंसी कैसी है, एजुकेशन लेवल कैसा है, लिटरेसी रेट क्या चल रहा है, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग क्या है, तो उसमें इंडिया की रैंक क्या है और कौन सी कंट्री टॉप पे है। फिर हेनले पासपोर्ट इंडेक्स, इससे पता चलता है आपके पासपोर्ट की कितनी स्ट्रेंथ है, कौन कौन सी कंट्रीज में आप जा सकते हो विदाउट वीजा, तो इसमें इंडिया की रैंक क्या है, कौन सी कंट्री टॉप पे आपको देखना है। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम आपको बताता है कि आपका जो प्रेस है वो कितना इंडिपेंडेंट है, कितना फ्रीली वो काम कर सकता है गवर्नमेंट की रिस्ट्रिक्शन के बिना, तो उसमें आपको इंडिया और टॉप रैंक देखनी है। Global peace index, global competitive index, then ये बहुत इंपॉर्टेंट है ease of doing business. Ease of doing business में इंडिया की रैंकिंग बेटर होती जा रही है। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस ये है कि अगर आपको इस पर्टिकुलर कंट्री में बिजनेस करना है तो कितनी आसानी से आप सेटअप कर सकते हो। क्या ऐसा है बहुत सारे आपको लाइसेंसेस लेने पड़ते हैं, अप्रूवल से लेने पड़ते हैं, गवर्नमेंट की परमिशन चाहिए, या आप इजीली अपना सेटअप कर सकते हो, तो उसमें इंडिया बहुत बेटर कर रहा है ओवर द टाइम, तो उसमें इंडिया की रैंक क्या है वो आपको पता होना चाहिए और कौन सी कंट्री टॉप पे है वो पता होना चाहिए। देन ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स, जो आपका बताता है कि आपकी इकोनॉमी में, आपकी कंट्री में कितने इनोवेशंस हो रहे हैं, कितने आपने पेटेंट्स फाइल करे हैं, नई नई चीजें आप बना रहे हो जिससे पूरी कंट्री में एक इंपैक्ट क्रिएट हो रहा है। तो ये कुछ इंडेक्सेस हैं जिसकी आपको रैंकिंग पता होनी चाहिए, तो ये notes बना लेना प्रॉपरली, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से आ जाते हैं। उसके बाद अगर हम नेक्स्ट टॉपिक की बात करें वो है क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज। काफी बार इंटरव्यूअर इस क्वेश्चन को पूछता है या फिर आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि क्रेडिट रेटिंग एजेंसी कौन सी है इनमें से। तो दुनिया में जो credit rating agency, credit rating का मतलब ये होता है कि ये जो एजेंसीज होती हैं ये कंट्रीज को, बड़ी-बड़ी कंपनीज को रेटिंग देती है कि भाई इनकी रेटिंग क्या है, इनका पास्ट रिकॉर्ड क्या है, क्या इनका बैंक बैलेंस है, इनका कैश फ्लो स्टेटमेंट कैसा है, बैलेंस शीट कैसी है, अगर आप इनको लोन दे रहे हो तो कितने टाइम में आपको लोन मिलेगा। तो इस क्रेडिट रेटिंग का फायदा क्या होता है? फायदा ये होता है अगर मान लो कोई कंट्री है जिसकी क्रेडिट रेटिंग बेटर है तो उसको वर्ल्ड बैंक से या आईएमएफ से जल्दी लोन मिल जाएगा, कम रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल जाएगा। कोई कंपनी है जिसकी क्रेडिट रेटिंग अच्छी है तो उसको इजीली लोन मिल जाएगा। तो इसी चीज के लिए बिग थ्री बोला जाता है जो ये रेटिंग्स देते हैं। उन बिग थ्री का नाम है मूडीज, स्टैंडर्ड एंड पुअर जिसको हम बोलते हैं एसएनपी, देन हमारे पास है फिच रेटिंग्स। ठीक है, तो मूडीज के जो फाउंडर हैं वो है जॉन मूडी एंड इनको एक्वायर कर लिया था किसके, acquired by Dun and Bradstreet in 1962। उसके बाद एसएनपी है जिसको फाउंड किया गया था 1860 में। देन हमारे पास फिच रेटिंग है जिसको जॉन फिच ने फाउंड किया था 1975 में। तो फाउंडर इतने इंपॉर्टेंट नहीं है। आपसे एग्जाम में क्वेश्चन ये पूछा जाता है which of the following is not a credit rating agency. तो अगर आपको तीनों के नाम पता है तो आप इजीली उस क्वेश्चन को कर सकते हो। ये मैं ग्लोबल लेवल की बात कर रहा हूं। अगर आप इंडिया लेवल पे देखोगे तो यही तीन बॉडीज है, क्रिसिल, सिबिल और इकरा। तीनों की फुल फॉर्म देख लेना। क्रिसिल का फुल फॉर्म है credit rating information services of India. CIBIL का अगर आप फुल फॉर्म देखोगे वो है credit information bureau India limited and ICRA का फुल फॉर्म देखोगे investment information and credit rating agency. ठीक है, तो ये फुल फॉर्म्स आपको पता होना चाहिए, एग्जाम में काफी बार पूछ लिए जाते हैं। एंड क्रिसिल का जो मेजर शेयर होल्डर है वो एसएनपी है और इकरा जो है वो मूडीज और वेरियस बैंक का एक तरह से ज्वाइंट वेंचर है। ठीक है, इसके बाद अगर हम इकोनॉमी की बात करें, थोड़े से यहाँ पे टॉपिक को टच करें तो आपको पता चलता है, जैसे कि मैंने आपको बताया था दो पॉलिसीज होती हैं, फिस्कल पॉलिसी और मॉनेटरी पॉलिसी। मॉनेटरी पॉलिसी आपका मनी सप्लाई देखता है, फिस्कल पॉलिसी आपका गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर ऑफ रेवेन्यू देखता है। तो जितना भी आप ये देखते हो कि कितने लोन जाएंगे, किस तरह का लोन जाना चाहिए, कितना डिस्ट्रीब्यूशन होना चाहिए, मनी सप्लाई क्या रहना चाहिए, वो आरबीआई डिसाइड करता है। और जितने भी आप प्रोजेक्ट्स देखते हो कि भाई ये इंफ्रास्ट्रक्चर में प्रोजेक्ट होगा, ये वाला पैसा नरेगा में जाएगा, ये सब फिस्कल पॉलिसी का पार्ट है क्योंकि गवर्नमेंट पैसा खर्च कर रही है। ठीक है, तो अब आप डिफरेंस समझ पा रहे हो, जो मॉनेटरी पॉलिसी है वो आरबीआई लेके आती है एंड जो फिस्कल पॉलिसी है वो हमारी कंट्री के फाइनेंस मिनिस्टर लेके आते हैं, जिसको हम बजट भी बोल देते हैं। जो बजट रिप्रेजेंट होता है उसमें पूरी पूरी फिस्कल पॉलिसी ही बताई जाती है। ठीक है, अगर मैं मॉनेटरी पॉलिसी की बात करूं तो उसमें आपके कुछ इंपॉर्टेंट रेट्स होते हैं, इसको समझते हैं। Repo rate, reverse repo rate, SLR and CSR. अब ये क्या होता है, ये कुछ इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं जो मनी सप्लाई को कैलकुलेट करते हैं। अब देखो किस तरह से चीजें वर्क करती हैं। आपका ये आरबीआई है, ठीक है, आरबीआई कभी भी डायरेक्ट कस्टमर के साथ डील नहीं करता, वो बैंक के साथ डील करता है और बैंक जो है आगे कस्टमर के साथ डील करता है। अगर आपको कोई लोन लेना है तो आप आरबीआई तो नहीं जाओगे ना, आप बैंक के पास जाओगे, तो बैंक से आप लोन लेते हो। लेकिन अगर बैंक को पैसा चाहिए तो बैंक किससे पैसा लेगा, तो बैंक जो पैसा लेता है वो आरबीआई से लेता है। और बैंक पैसा क्यों लेता है, क्योंकि बैंक के पास जितना ज्यादा पैसा होगा वो उतना ज्यादा लोन दे पाएगा, और जितना ज्यादा लोन देगा बैंक को उतना इंटरेस्ट मिलेगा, जितना इंटरेस्ट मिलेगा उतना उसका प्रॉफिट होगा। तो ये तरह से पूरा का पूरा बैंकिंग सिस्टम वर्क करता है। तो आरबीआई जिस रेट पे बैंक को लोन देती है, एक तरह से आप ये समझ सकते हो, उस रेट को हम बोलते हैं रेपो रेट। ठीक है, कभी-कभी बैंक के पास एक्स्ट्रा पैसा होता है, बैंक लोन नहीं देना चाहती बिकॉज हो सकता है कुछ इनसिक्योरिटी चल रही हो मार्केट में, तो बैंक अपना पैसा आरबीआई को दे देता है, तो आरबीआई उस पर कुछ इंटरेस्ट देती है, वो इंटरेस्ट रेट को क्या बोलते उसको बोलते हैं रिवर्स रेपो रेट। तो ये repo rate, reverse repo rate कितना होगा, ये आरबीआई अपनी मॉनेटरी पॉलिसी में डिस्क्लोज करती है। एंड एक बात जो समझने वाली है, इससे पूरा का पूरा मनी सप्लाई कंट्रोल हो जाता है। कैसे हो जाता है, लेट्स एज्यूम कि आरबीआई जो है वो रेपो रेट इंक्रीज कर देती है। आरबीआई अगर रेपो रेट इंक्रीज कर देगी तो क्या होगा, अब जो बैंक है उसको लोन क्या है कॉस्टली मिलेगा। तो अगर बैंक को लोन कॉस्टली मिलेगा तो वो आगे कस्टमर को भी लोन कॉस्टली देगा। तो कस्टमर को अगर लोन कॉस्टली मिलेगा तो कस्टमर सोचेगा कि अभी लोन नहीं लेते, जब बाद में कभी सस्ता होगा तब ले लेंगे। तो उसने वो पैसा खर्च नहीं किया, जिससे क्या है मनी सप्लाई रुक गई है। ठीक है, और उससे क्या है इन्फ्लेशन कंट्रोल में आ गया है। अब मान लो कभी आरबीआई ये चाहती है कि लोग पैसा खर्च करें, क्योंकि जितना ज्यादा खर्चा होगा उतनी ज्यादा इकोनॉमी ग्रो करेगी, तो आरबीआई रेपो रेट कम कर देती है। तो रेपो रेट कम हो जाएगा तो लोन चीप हो जाएंगे, लोन चीप हो जाएंगे तो लोग सोचेंगे अभी सस्ता लोन मिल रहा है ले लेते हैं, तो वो लोन लेके हो सकता है गाड़ी ले ले, घर ले ले, तो वो पैसे को इकोनॉमी में डाल रहे हैं जिससे इकोनॉमी ग्रो हो रही है। तो इस तरह से पूरा का पूरा मनी सप्लाई आरबीआई कंट्रोल करती है। ठीक है, तो रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट आपको समझ में आ गया है कि जो भी शॉर्ट टर्म लोन्स आरबीआई देती है बैंक्स को उसको हम रेपो रेट बोलते हैं, एंड जिस रेट पे बैंक आरबीआई को पैसा डिपॉजिट करती है उसको हम रिवर्स रेपो रेट बोलते हैं। अब दो चीजें और होती है, statutory liquidity ratio and cash reserve ratio. अब ये क्या होता है, एसएलआर एंड सीआरआर। तो एसएलआर होता है जो पैसा बैंक को अपने पास रखना होता है लिक्विड फॉर्म में। मतलब मान लो ऐसा बैंक के पास हंड्रेड रुपीज है और बैंक ने मान लो हंड्रेड का हंड्रेड लोन दे दिया, और कल को जिसने पैसा डिपॉजिट करा हुआ था वो विड्रॉ करने आ जाएगा तो बैंक कहां से दे पाएगा, नहीं दे पाएगा ना। तो इसीलिए आरबीआई ने कुछ गाइडलाइन सेट की हुई है कि अगर आपके पास लेट से हंड्रेड रुपीज है, उस हंड्रेड रुपीज में से एटीन रुपीज तो आप हमेशा अपने पास रखोगे इन लिक्विड फॉर्म, कि भाई कभी भी आपको जरूरत पड़े आप इस पैसे को यूज कर सकते हो। तीन रुपए आप हमेशा मेरे पास रखोगे, आप बोल सकते हो एक तरह से रिजर्व है, मैं आपको तब प्रोवाइड करूंगी जब आपकी बैंक की हालत काफी खराब हो गई है, उसको हम बोलते हैं सीआरआर। और बाकी जो पैसा उसको आप लोन एडवांसेस के फॉर्म में यूज कर सकते हो। तो जो पैसा बैंक को अपने पास इन लिक्विड फॉर्म में रखना होता है उसको बोलते हैं एसएलआर, और जो पैसा बैंक को आरबीआई के पास रखना होता है उसको हम बोलते हैं सीआरआर कैश रिजर्व रेशियो। अब आपको ये रेट्स चेक कर लेनी है क्योंकि हर टू मंथ्स में ये रेट चेंज होती रहती हैं, तो आरबीआई की वेबसाइट पे जाके एक बार चेक कर लेना। ये जो रेट्स हैं ये 18 जनवरी 2021 के अकॉर्डिंग आरबीआई की वेबसाइट पे अवेलेबल है, ठीक है। अब अगर हम आगे बात करें तो इंपॉर्टेंट मर्जर्स एंड एक्विजिशंस की बात करें, क्योंकि अगर आप एक MBA एंट्रेंस दे रहे हो तो आपको पता होना चाहिए बिजनेस वर्ल्ड में क्या-क्या बड़ी डील्स हो रही हैं, तो वो सारी डील्स की मैं आपको लिस्ट यहाँ पे बताने वाला हूं। तो एऑन जो है वो विलिस टावर को ले रहा है, इंश्योरेंस सेक्टर की डील है और कॉस्ट ऑफ डील है थर्टी बिलियन। ये इंपॉर्टेंट नहीं है कितनी कॉस्ट है, कौन सा सेक्टर है, कौन सी कंपनी ने किसको खरीदा, दैट इज मोर इंपॉर्टेंट, ठीक है। उसके बाद एनालॉग डिवाइसेस ने मैक्सिम इंटीग्रेटेड लिया है, सेवन एंड आई ने स्पीडवे गैस स्टेशंस, उसका टेलाडॉक ने लिवेंगो को एक्वायर किया है, देन उसका जस्ट ईट ने ग्रब हब को एक्वायर किया है, देन जोमैटो ने उबर ईट्स को एक्वायर कर लिया है, एचयूएल ने जीएसके कंज्यूमर, ये भाई इंपॉर्टेंट चीज है, एक बहुत बड़ी एफएमसीजी की काफी बड़ी डील है जिसमें हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड ने ग्लैक्सो स्मिथ क्लाइन की कंज्यूमर वाला जो डिपार्टमेंट है पूरा पूरा वो एक्वायर कर लिया। उसके बाद ई बिक्स ने यात्रा को एक्वायर कर लिया है एंड इंडस टावर जो है वो मर्ज हो गए किसके साथ, भारती इंफ्राटेल के साथ, ठीक है। टेलीकॉम सेक्टर की डील है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट डील्स हुई हैं जिनके नाम आपको यहाँ पे पता होने चाहिए। कुछ ग्लोबल डील्स हुई है बहुत बड़े लेवल की जो काफी आपके एंट्रेंसेस में पूछी जा सकती है। उसमें सबसे बड़ी है कि विस्ता इक्विटी पार्टनर जो है वो प्लूरल साइट को बाय कर रहा है 3.5 बिलियन डॉलर्स में। सेल्स फोर्स जो है जो आपको एक तरह से सीआरएम मॉडल प्रोवाइड करती है, कस्टमर रिलेशन मैनेजमेंट के सॉफ्टवेयर प्रोवाइड करते हैं, उसने स्लैक को एक्वायर कर लिया जो एक बहुत बड़ा टूल है, कॉर्पोरेट में यूज होता है 27 बिलियन में। तो काफी एक बड़ी डील हुई है जो न्यूज़पेपर वगैरह में काफी कवर की गई थी। आपसे सेल्स फोर्स के सीईओ का नाम भी पूछा जा सकता है, तो आपको पता होना चाहिए इसके सीईओ कौन है, तो नीचे कमेंट में बताना कौन इसके सीईओ है। उसके बाद फेसबुक ने कंपनी एक्वायर की है कस्टमर फॉर 1 बिलियन, यह आपको नाम पता होना चाहिए। फिर अडोबी ने वर्क फ्रंट को एक्वायर किया है, मार्वल टेक्नोलॉजी ने इन्फिमी को एक्वायर किया है, देन एएमडी ने जिलिंक्स को एक्वायर किया है, फिर ट्विलियो ने सेगमेंट को एक्वायर किया है, एनवीडिया, एनवीडिया आपने देखा होगा आपके लैपटॉप में होते हैं एनवीडिया के कार्ड्स वगैरह, जिससे आप भाई गेम्स वगैरह में ग्राफिक के ड्राइवर्स वगैरह यूज होते हैं, समथिंग रिलेटेड टू दैट, तो उसने आर्म को एक्वायर किया है 40 बिलियन में। फिर एचपीई ने एक्वायर किया सिल्वर पीक 925 मिलियन ने। उबर ने अपने जो राइवल है पोस्टमेट्स उसको एक्वायर किया है 2.65 बिलियन में। अमेजॉन जो है वो एक ऑटोनॉमस ड्राइविंग स्टार्टअप जूक्स को एक्वायर कर रही है 1.2 बिलियन यूरो में। उसके बाद मास्टर कार्ड जो है वो एक ओपन बैंकिंग फर्म है फिनसिटी, उसको एक्वायर किया है। फेसबुक ने एक कंपनी बाय करी है जिफी, आपने देखा होगा बहुत सारे जो जीआईएफ्स वगैरह बनते हैं वो इस पे मिलते थे आपको, तो उसको एक्वायर किया 400 मिलियन डॉलर्स में। इंटेल ने एक इजराइल स्टार्टअप है मूविट, उसको 1 बिलियन डॉलर में बाय किया है। एंड वेरिजॉन ने एक्वायर किया है ब्लू जींस को। ब्लू जींस एक तरह से आप बोल सकते हो कॉम्पिटिटर है जूम प्लेटफॉर्म का, यहाँ पे आप मीटिंग्स वगैरह होस्ट कर सकते हो, तो उसको एक्वायर कर लिया है वेरिजॉन ने। तो ये कुछ बड़ी ग्लोबल डील्स हुई हैं पिछले साल जो आपके एग्जाम में पूछी जा सकती है। इसके अलावा अगर आप और मर्जर्स देखोगे।
एक होता है मर्जर और एक होता है एक्विजिशन। तो मर्जर होता है जब दो कंपनियां एक साथ मिल जाती हैं और एक्विजिशन होता है जब एक कंपनी दूसरी कंपनी को खरीद लेती है। तो इंडस टावर और भारती एयरटेल मर्ज हो गए, जैसे कि मैंने आपको अभी बताया था। उसके बाद ये एक इंपॉर्टेंट इवेंट हुआ है, मर्जर हुआ है किस किस का, लक्ष्मी विलास बैंक का मर्जर हो गया है India Bulls Housing Finance Limited and India Bulls Commercial Capital Limited के, ठीक है। उसके बाद कैपिटल फर्स्ट और आईडीएफसी बैंक का आपका मर्जर हो गया। उसके बाद वोडाफोन और आइडिया का मर्जर हो गया और ब्रांड बन गया वी वी आई के नाम से। उसके बाद बैंक ऑफ बड़ौदा मर्ज हो गया विजया बैंक और देना बैंक के साथ। उसके बाद स्टेट बैंक ऑफ इंडिया जो है उसमें और भी जो छोटे छोटे बैंक थे वो इंक्लूड हो गए, Bharatiya Mahila bank, SB of Bikaner and Jaipur, State Bank of Patiala, State Bank of Travancore, ये सारे के सारे एसबीआई में आपके चले गए, ठीक है। फिर इंडसइंड बैंक जो उसमें एक्वायर हो गया है, मर्ज हो गया भारत फाइनेंशियल, फ्लिपकार्ट में मर्ज हो गया ईबे इंडिया। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट मर्जर्स आपको पता होने चाहिए, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करें तो इंपॉर्टेंट बुक्स एंड ऑथर्स हम यहाँ पे देख रहे हैं जो लास्ट ईयर्स में काफी ज्यादा पॉपुलर रही है। द कुकूज नेस्ट जो लिखी है ए सेतु माधवन ने, द विनिंग सिक्सर जो लिखी है वीवी रमन ने, उसका human dignity of purpose in perpetuity वो लिखी है अश्विनी कुमार ने, the story of yoga from India to contemporary world ये लिखी है अलिस्ता ने, रेलेंटलेस जो लिखी है वो लिखी है आपकी यशवंत सिन्हा ने, एक ऑटोबायोग्राफी है। उसके बाद Lord Jay, Lord of anonymity Lord Jay ने लिखी है, message from messengers Preeti K Shroff, उसका death and inside story Sadhguru ने लिखी है, काफी पॉपुलर पर्सनैलिटी है, तो इन्होंने ये बुक यहाँ पे पूरी की पूरी लिखी है। उसके बाद अगर हम देखें तो adventure of daredevil democrat ये लिखी है कलिंग फाउंडेशन ट्रस्ट ने, lady you are the boss ये बुक लिखी है अपूर्वा पुरोहित ने। उसके बाद an extraordinary life a biography of Manohar Parrikar, बहुत फेमस पर्सनैलिटी रहे हैं, काफी बड़े लीडर रहे हैं, गोवा के सीएम रहे हुए हैं, इनके बारे में भाई पूरी की पूरी स्टोरी लिखी है सदगुरु पाटिल एंड मायाभूषण नवेगन ने। The death of Jesus J M Coetzee, उसका back stage the story behind India's high growth years ये लिखी है मोंटेक सिंह आलूवालिया ने, ये भी काफी पॉपुलर पर्सनैलिटी रहे हैं इंडिया में। उसमें पूरी की पूरी बात की गई है कि इंडिया के कैसे ग्रोथ ईयर्स रहे हैं, किस तरह से इंडिया ने ग्रो किया था, काफी इन्होंने बहुत बड़ी बड़ी पोजीशन हेल्ड की और इसी एक्सपीरियंस को इन्होंने यहाँ पे शेयर किया। उसके बाद memories and misinformation Jim Carrey and Dana Wascher ने लिखी है। उसके बाद the room where it happened John Bolton ने लिखी है। उसके बाद story of PV Sindhu, PV Sindhu आपको पता है बहुत बड़ा नेम है बैडमिंटन की दुनिया में, इस बुक को लिखा है कृष्ण स्वामी वी ने। इसके बाद अगर हम देखें तो फाइंडिंग फ्रीडम ये लिखी है आपकी ओमिस कोबी एंड कैरन डुरेंट ने। उसके बाद hop on Ruskin Bond, again a very popular personality, इन्होंने बुक लिखी है। फिर जेके रॉलिंग ने बुक लिखी है, आपको पता है यार, किसी को बताने की जरूरत नहीं है जेके रॉलिंग के बारे में। उसके बाद जो इंपॉर्टेंट बुक है वो है legend of Suheldev, Amish Tripathi. Amish one of the popular writers काफी सालों में हो गए हैं, जिन्होंने काफी सारी बुक्स लिखी हैं।
एंड काफी इंटरेस्टिंग इनका राइटिंग पर्सपेक्टिव है। तो ये इनकी बुक्स जो है काफी ज्यादा पॉपुलर हो रही है। तो इनकी जो लेटेस्ट बुक आई है the king who saved India, ये बुक भी काफी ज्यादा नोन हो गई। इफ इट ब्लीड्स ये बुक लिखी है स्टीफन किंग ने। उसके बाद overdraft saving the Indian saver ये लिखी है आपकी उर्जित पटेल ने, ठीक है। उर्जित पटेल कौन है? Ex RBI governor. उसके बाद अगर आप देखोगे the end game Hussain Zaidi, इन्होंने लिखी है ये बात। उसका रॉ, रॉ आपको पता है एक ऐसी बॉडी है जिसमें भाई बहुत सीक्रेट ऑपरेशंस होते थे, तो history of India's covert operation ये लिखी है यतीश यादव ने। उसके बाद दलाई लामा ने एक बुक लिखी है climate appeal to the world our only home, जिसमें इन्होंने बात की है कि एक पॉजिटिव क्लाइमेट पूरी दुनिया में होना चाहिए। फिर वन अरेंज मर्डर लिखे चेतन भगत ने। पिचिंग इट स्ट्रेट ये लिखे Gurcharan Singh and M S Unnikrishna ने। फिर द कॉमनवेल्थ ऑफ क्रिकेट, जिसमें भाई इसमें बहुत सारी चीजें डिस्कस की हैं गेम क्रिकेट के बारे में, ये किसने किया? रामचंद्र गुहा ने, ठीक है। इसके बाद हमारे सामने बुक है लेटेस्ट ड्रीम, एंड इस बुक में भाई इन्होंने बताया जो पोप है उन्होंने ये बुक लिखी है पोप फ्रांसिस ने, जिसमें बताया फ्यूचर के बारे में किस तरह से आप अपनी चीजों को प्लान कर सकते हो, एंड एक पॉजिटिव बुक है जिसके बारे में इन्होंने डिस्कशन किया। फिर वॉइसेस ऑफ डिसेंट ये बुक लिखी है आपकी रोमिला थापर ने। फिर mister prime minister we shrank the dragon Pradeep Gura ने, ठीक है। उसके बाद आप बैटल ऑफ बिलोंगिंग लिखी है शशि थरूर ने, अगेन बहुत बड़े राइटर हैं शशि थरूर, जिसमें इन्होंने सारी की सारी चीजें लिखी हैं नेशनलिज्म, पेट्रियोटिज्म से related and what it means to be Indian. तो इन सब एक्सपीरियंस को इन्होंने यहाँ पे शेयर किया। फिर night of restless spirits stories from 1984 Sapreet Singh ने लिखी है, जिसमें इन्होंने 1984 का जो पूरा का पूरा इंसिडेंट हुआ था उसको डिस्कस किया है। फिर हमारे सामने बुक है लीडिंग विद एम्पैथी जो लिखी है सुप्रिया वानी और कार्ल हार्टे ने। फिर I am no मसीहा ये लिखी है सोनू सूद ने। सोनू सूद काफी ज्यादा पॉपुलर हो गए थे आपके कोविड के टाइम में, जब इन्होंने काफी सारे माइग्रेंट्स की हेल्प की थी। उसके बाद इन्होंने ये बुक लिखी I am no मसीहा, एंड इसमें इन्होंने पूरा का पूरा एक्सपीरियंस शेयर किया है किस तरह से इन्होंने जर्नी की थी, तो ये इस तरह से पॉपुलर है। उसके बाद Indian icon a cult called Royal Enfield ये बुक लिखी है अमृत राज ने। उसके बाद light of Asia the poem that defined the Buddha Jairam Ramesh ने। फिर कोविड नाइनटीन सभ्यता का संकट और समाधान ये बुक लिखी है आपकी कैलाश सत्यार्थी ने। कैलाश सत्यार्थी कौन है? नोबेल पीस प्राइज विनर रह चुके हैं एंड काफी पॉपुलर पर्सनैलिटी है, बच्चों के लिए उन्होंने काफी काम किया है और इन्होंने ये पूरी की पूरी बुक लिखी है। तो ये सारी इंपॉर्टेंट बुक्स हैं जिनके नाम मैंने आपको यहाँ पे बता दिया और इसी के साथ ये notes यहाँ पे कंप्लीट हो गए हैं। कोशिश करिए कि आपको सारी की सारी इंपॉर्टेंट डिटेल्स, जो एक ऐसी इंफॉर्मेशन है जिसको एक्वायर करने में काफी ज्यादा शायद आपको टाइम लगता, एक कॉम्प्रिहेंसिव तरीके में हमने कोशिश की आपको प्रोवाइड करें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो नीचे कमेंट में जरूर बताना एंड अगर आपको लगता है कुछ एडिशन, कुछ यहाँ पे एडिट होना चाहिए था इस वीडियो में, आपकी तरफ से कुछ इंप्रूवमेंट है, वो भी कमेंट कर देना, मैं उसको यहाँ पे पिन कर दूंगा। एंड अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो भाई इसको शेयर जरूर करना अपने सारे दोस्तों के साथ एंड लाइक करके हमें मोटिवेट करना एंड इसी तरह की वीडियोस हम आपके लिए और बनाते रहेंगे। एंड अगर आपको हमारा कोई भी कोर्स चाहिए हमें व्हाट्सएप कर सकते हो double nine five eight nine three double seven zero five पे, और एल्स आप हमारी वेबसाइट पर जा सकते हो studybuzz.co.in, यहाँ पे भी आपको सारे के सारे courses की डिटेल्स मिल जाएंगी। So thank you so much, all the very best and take care.